Hey guys welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस नई वीडियो में। सो गाइज आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ये दो मोबाइल होल्डर लेके आया हूं। दोनों ही आते हैं Siago by Tantra की तरफ से। आज मैं इनकी कंप्लीट अनबॉक्सिंग करूंगा एंड दिखाऊंगा किस तरीके से आप इसको अपने डैशबोर्ड पर प्लेस कर सकते हैं। सो, सबसे पहले अगर मैं बात करूं फर्स्ट प्रोडक्ट की, तो ये है, इसका नाम रखा गया है स्विंग। एंड मैं छोटे वाले प्रोडक्ट की बात करूं तो इसका नाम रखा गया है स्लाइड। चलिए अब मैं बताता हूं किस तरीके से आप इनको यूज कर सकते हैं वन बाय वन। और गाइज अगर आप लोगों को ये प्रोडक्ट पसंद आते हैं और आप इनको परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इनको परचेज करने के लिए लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप परचेज कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इन दोनों प्रोडक्ट की। तो सबसे पहले ओपन करते हैं हम इस छोटे वाले को जिसका नाम है स्लाइड। स्लाइड की ब्रांडिंग के साथ में ये आता है। यहाँ पर आपको इसमें दो यूनिट मिल जाएंगी। तो गाइज इस बॉक्स में आपको ये दो यूनिट मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको सक्शन कप मिलेगा विद जेल पैड एंड यहाँ पर आपको ये 360 डिग्री रोटेशन वाली बॉल मिलेगी। एंड सेकंड यूनिट कुछ इस टाइप की है, यहाँ पर आप इसको प्रेस करेंगे, then ये दोनों विंग्स खुल जाएंगे, फोन प्लेस करना है एंड ये अपने आप बंद हो जाएंगे। पीछे यहाँ पर ये दिया गया है, इसको ओपन करेंगे, पूरा ओपन नहीं करना है, हल्का सा ओपन करके बस इस तरीके से लूज करके आपको इसको इंसर्ट कर देना है। कुछ इस तरीके से ये फिक्स हो जाएगा। Then इसको आपको फुल टाइट कर देना है अपने एडजस्टमेंट के अकॉर्डिंग, किसी भी डायरेक्शन में आप इसको कर सकते हैं। सो फिक्स होने के बाद कुछ इस तरीके से ये लगता है, देख सकते हैं आप। इसको बस आप पील ऑफ करके आपको अपने डैशबोर्ड पे लगाना है, मैं अभी लगा के दिखाऊंगा। एंड एक और फंक्शन है इसमें, अगर आप इसकी डायरेक्शन बदलना चाहते हैं ताकि आपको इस सक्शन कप को ओपन या क्लोज करने में दिक्कत ना हो, तो आप इसकी जो डायरेक्शन है यहाँ पर आपको ये बटन मिल जाएगा, इसको इस तरीके से ओपन करके आप इसकी डायरेक्शन बदल सकते हैं। अब आपको ये कुछ इस तरीके से होगा, पीछे से आप इसकी सक्शन कप को ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं एंड then आप इजीली अपने मोबाइल को यहाँ से यूज कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको डैशबोर्ड पे लगा के दिखाता हूँ। सो गाइज अब मैं इसको यहाँ पर इंस्टॉल करूंगा, लेकिन एक बात ध्यान रखनी है हमें कि आपके डैशबोर्ड पर किसी तरीके की पॉलिश ना हो कुछ भी यूज करने से पहले। तो इससे इसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा सैनिटाइजर ड्रॉप करके कपड़े से जो है अच्छे से रब कर लेना है, ताकि जो सरफेस है वो पूरी अच्छे से क्लीन हो जाए और अच्छी तरीके से वो जो होल्डर है वो ग्रिप करे। इसको जस्ट नॉर्मली पील ऑफ करना है एंड यहां से आपको इसको ओपन करना है एंड इस तरीके से प्लेस करके अंदर पुश करके कुछ इस तरीके से आपका मोबाइल होल्डर यहां पर प्लेस हो जाएगा। एंड अब आपने जस्ट इसको ओपन करेंगे, जैसे ही आप अपने फोन को प्लेस करेंगे अंदर को हल्का सा पुश करेंगे, ये ग्रिप कर लेगा। तो इस तरीके से आपका मोबाइल होल्डर यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएगा। सो गाइज अब बात कर लेते हैं इस दूसरे वाले मोबाइल होल्डर की जिसका नाम है स्विंग। इसको ओपन करते हैं, क्या कुछ इसके अंदर निकलता है।
तो यहाँ पर भी आपको दो यूनिट मिल जाएंगी। फर्स्ट यूनिट कुछ इस टाइप की मिलेगी, मैं आपको दिखा दूं। तो गाइस इस मोबाइल होल्डर की फर्स्ट यूनिट आपको कुछ इस टाइप की मिलेगी। यहाँ पर आपको ये नट सा मिल जाएगा, इसको लूज करके आप इसकी डायरेक्शन को कहीं भी फिक्स कर सकते हैं। जहां पर भी आपको सही लगे वहां पर आपको इसको टाइट कर देना है। एंड यहाँ पर मिलेगा आपको सेकंड स्क्रू, जिसको लूज करके आप इसकी जो है एक्सटेंशन टाइप बढ़ा सकते हैं। तो जहां पर भी आपको ये सही लगे वहां पर आपको इसको टाइट कर देना है। एंड गाइज ये है इस मोबाइल होल्डर की सेकंड यूनिट। यहाँ से आप इसको प्रेस करेंगे, दोनों विंग्स ओपन होंगे। फोन सेंटर में रख के आप इसको जब हल्का सा प्रेस करेंगे यहाँ से, ये अपने आप जो है फोन को ग्रिप कर लेगा। एंड नीचे की साइड आपको यहाँ पर जगह दी गई है, आप इजीली अपनी जो है फोन होल्डर जब भी यूज करेंगे, आप इसमें फोन यूज करेंगे तो चार्जिंग केबल को आप इजीली अपने फोन में लगा सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको लगा के दिखाता हूँ किस तरीके से ये यहाँ पर आपके डैशबोर्ड पर प्लेस होगा। ये जो आपको गन टाइप सी जो दी गई है, इसको लूज कर लेना है आपको। देन उसके बाद आपको इस बॉल को इसके अंदर इंसर्ट कर देना है। देन अपने अकॉर्डिंग आप इसको जो है किसी भी डायरेक्शन में फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पर फिक्स करने के बाद इसको टाइट कर लो। तो इस तरीके से आपका जो मोबाइल होल्डर है वो असेंबल हो जाएगा। अब आपको अपने अकॉर्डिंग इसकी डायरेक्शन वगैरह चेंज कर लेनी है। यहाँ से स्क्रू लूज करो, ऐसे मूव कर लो, यहाँ फिक्स कर लो। एंड अगर आपको इसकी एक्सटेंशन इंक्रीज करनी है, यहाँ से लूज करो इस तरीके से। तो चलिए अब मैं इसको डैशबोर्ड पर लगाकर दिखाता हूँ। सो गाइज अब अपने इस मोबाइल होल्डर के जो नीचे आपको ये दी गई है, इसको पील ऑफ करना है। इसको पील ऑफ करने के बाद आपको जहां पर भी इसे प्लेस करना है, अपने डैशबोर्ड पर या फिर विंड स्क्रीन पर, आप इसको कहीं पर भी प्लेस कर सकते हैं अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग। सो मैं अभी यहाँ पर प्लेस कर रहा हूँ। इसको यहाँ पर प्लेस करने के बाद में सेंटर में आपको सक्शन क्लिप मिलेगा, इसको नीचे की साइड को डाउन प्रेस कर देना है, जिससे आपका जो ये है अब बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, कहीं पर भी हिलेगा डोलेगा नहीं। अब आपको इस नॉब को जो है वो अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना है। मुझे यहाँ पर सही लग रहा है, देन मैंने यहाँ पर इसको टाइट कर लिया है। अब आप इसको अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं जहां पर भी करना चाहें। सो फिलहाल बिल्कुल स्ट्रेट कर लेते हैं एंड उसके बाद इसके जो पीछे नॉब दिया हुआ है उसको जो है टाइट कर लेना है। सो कुछ इस तरीके से अब आपका फोन यहाँ पर लग जाएगा। इसको ओपन करेंगे, इधर अपना फोन प्लेस करेंगे एंड हल्का सा पुश कर देना है। यहाँ पर इस तरीके से आपका जो फोन है वो होल्ड हो जाएगा। सो गाइस कुछ इस तरीके से आप अपने मोबाइल होल्डर को यूज कर सकते हैं, चाहे आप अगर पोर्ट्रेट मोड में यूज करना चाहें या फिर अगर आप इसको लैंडस्केप मोड में यूज करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से भी इसको यूज कर सकते हैं। सो गाइस अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगा और आप इनको परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इनका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप परचेज कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरी आगे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। Thanks for watching, bye bye.